नमस्ते, मैं sanchit Prasad Upadhyay, ऑफिसर्स academy में आपका स्वागत है। आज हम लोग सीखने वाले हैं अच्छा और प्रभावी nibandh kaise likhen, क्योंकि सिविल सेवा परीक्षाओं में nibandh एक ऐसा विषय है जो बहुत महत्वपूर्ण है और यह विषय जितना महत्वपूर्ण है उतना ही कम इस पर ध्यान दिया जाता है सामान्यतः विद्यार्थियों द्वारा। यह एकदम बोर्ड एग्ज़ाम में जैसे हम हिंदी और इंग्लिश के पेपर को जनरली अवॉइड कर देते थे और बाकी विषय पढ़ते रहते थे, वहीं हिंदी और इंग्लिश ही हमारी परसेंटेज कम करते थे। उसी तरह से सिविल सर्विसेज के जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनमें भी यही होता है। हम बाकी ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सब पढ़ते रहते हैं और nibandh पर ध्यान नहीं देते, और इसी कारण जब हमारे नंबर कम आते हैं तो या तो हम सिलेक्शन से बाहर हो जाते हैं या फिर हमें जो रैंक चाह रहे हैं वो रैंक नहीं मिल पाती है। इसके साथ साथ ही हमने बचपन में nibandh लिखे हैं, दसवीं की परीक्षा हो, आठवीं की परीक्षा हो, बारहवीं की परीक्षा हो, मित्र के ऊपर या काऊ के ऊपर। तो हमें ऐसा लगता है कि हम nibandh को लिख सकते हैं, क्योंकि सिविल सेवा परीक्षाओं में nibandh से जो उम्मीद की जा रही है या nibandh में हमसे जो उम्मीद की जा रही है और स्कूल लेवल पे हमने जो nibandh लिखे हैं उनमें कोई ख़ास अंतर नहीं है। सामान्यतः हमारा यह मानना होता है, इस कारण भी हम nibandh के पेपर पे कुछ खास फोकस नहीं करते। यह बहुत रोचक बात है कि वर्तमान में यूट्यूब पर बाकी सभी विषय और बाकी सभी पेपरों के बारे में तो ढेरों वीडियो उपलब्ध हैं जिनमें उन पेपरों को पूरा सिखाया गया है, लेकिन nibandh से संबंधित वीडियो भी कम है और किसी भी वीडियो सीरीज़ में nibandh को पूरा नहीं सिखाया गया है। इसलिए हम ये nibandh सीरीज़ शुरू करने वाले हैं जिसमें हम पढ़ेंगे कि अच्छा और प्रभावी nibandh kaise likhen। इस वीडियो सीरीज़ में हम ग्यारह टुकड़ों में तोड़कर nibandh के हर एक एक हिस्से को बहुत गहराई से सीखेंगे। इसमें सबसे पहले हम सीखेंगे कि essay है क्या या nibandh क्या है। जानते हुए क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब तक हम किसी भी आर्ट फॉर्म को अच्छे से सीख नहीं लेते कि इसके क्या-क्या कंपोनेंट हैं, इसमें क्या-क्या आता है, क्या-क्या नहीं आता, तब तक हम अपना खुद का मूल्यांकन नहीं कर पाते कि हम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो खुद का मूल्यांकन करना हम सीखें, इसलिए हमें समझना होगा कि nibandh क्या है। nibandh को समझने के बाद हमारे सामने जो सबसे बड़ी चुनौती आती है वो है सही टॉपिक का चुनाव। ये इसीलिए क्योंकि ये देखा गया है जनरली UPSC में कि किसी वर्ष किसी एस्पिरेंट को 130 या 140 नंबर आए ऐसे में, और अगले वर्ष उसी एस्पिरेंट को 60 से 70 नंबर आ गए। तो ये जो इतना बड़ा गैप क्रिएट होता है ऐसे में, ये नॉलेज के बेस पे नहीं हुआ और ये स्किल के बेस पे नहीं हुआ, क्योंकि एक व्यक्ति अगर एक बार अच्छे नंबर ला चुका है तो दोबारा तो ऐसा कुछ होगा नहीं।
बाकी सारे कंपोनेंट में, जिससे कि अचानक से नंबर इतने ज़्यादा घट जाएं। वो तभी होता है जब आप टॉपिक का सही चुनाव नहीं किए हैं या फिर टॉपिक की जो मांग है उसे आप समझ नहीं पाए कि टॉपिक आपसे क्या पूछना चाह रहा है। इसलिए टॉपिक का सही चुनाव और टॉपिक की मांग को सही से समझना सबसे इम्पोर्टेंट होता है ऐसे के लिए, अन्यथा आपके मार्क्स आधे हो जाएंगे एक गलती से। टॉपिक का सही चुनाव करने के बाद हमें यह समझना होगा कि आवश्यक लेखन कौशल एक व्यक्ति में क्या होने चाहिए जिससे कि वो अच्छा निबंध लिख सके। अब ये आवश्यक लेखन कौशल संबंधित हैं निबंध की क्वालिटी से, इसके साथ साथ निबंध के फीचर से कि निबंध में कौन-कौन से फीचर होंगे, उसी के बेस पे तो हम तय करेंगे ना कि कौन से कौशल लगेंगे। और इस बात का पता हमें चलेगा जब हम अच्छे निबंध के गुण क्या हैं ये जान लेंगे, तब हमें खुद ब खुद समझ आएगा कि आवश्यक लेखन कौशल क्या है जिससे कि हम अच्छा निबंध लिख सकते हैं। और इन्हीं आवश्यक लेखन कौशल के अंतर्गत प्रभावी भाषा कौशल एक सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। वो इसलिए भी है क्योंकि निबंध आपको लिखना होता है या तो 1200 शब्दों में या 600 या 800 शब्दों में, और इतना बड़ा निबंध जब आपको लिखना है तो भाषा आपके निबंध का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन जाती है, क्योंकि जब एग्ज़ामिनर आपकी कॉपी पढ़ रहा होता है तो आपकी भाषा की छोटी-छोटी गलतियाँ एग्ज़ामिनर को नोटिस होती हैं, जो जनरली जब हम सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र लिख रहे होते हैं तब वो नोटिस नहीं होती हैं, क्योंकि उसमें हम बुलेट पॉइंट में भी लिख देते हैं या पॉइंट बना के लिख देंगे या कभी-कभी सेंटेंस भी पूरा नहीं करते, जैसे जनरली टॉपर्स की कॉपी में हम देखते हैं। लेकिन निबंध में हमें पैराग्राफ फॉर्म में लिखना होता है, सेंटेंस पूरा लिखना होता है, और भी जो भाषा से संबंधित बारीकियां हैं उनका भी विशेष ध्यान रखना होता है। इसलिए प्रभावी भाषा कौशल निबंध के लिए क्या है और इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं जो एक सिविल सर्वेंट होने के नाते या एक एस्पिरेंट होने के नाते आपको पता होनी चाहिए, वो भी हम सीखेंगे। इसके बाद जो कि महत्वपूर्ण हिस्सा है जो इन दोनों का आधार तैयार करता है कि अच्छे निबंध के गुण क्या हैं। निबंध क्या है, ये पहला बिंदु हमें बताता है कि निबंध एक विधा, एक आर्ट फॉर्म के रूप में बाकी और विधाओं से कैसे अलग है, ये लेख से कैसे अलग है, इसके साथ साथ ये फिल्म राइटिंग या पोइट्री या और भी जो लेख फॉर्म है जिनमें लिखते हैं उनसे कैसे अलग है। और वहीं हमें अच्छे निबंध के गुण ये बताता है कि कौन-कौन सी चीज़ें हम ऐड करेंगे इस निबंध में ताकि इसकी गुणवत्ता बढ़ जाए, क्योंकि सिविल सर्वेंट बनने के लिए निबंध आपको अच्छा लिखना पड़ेगा। सातवीं, आठवीं या दसवीं के बच्चे जैसे हम निबंध तो लिख नहीं सकते कि वो दो निबंध रट के आया, एक काऊ का एक बेस्ट फ्रेंड का, और उसने दोनों को बीच में मिक्स कर दिया कि my best friend has a one long tail तो ये काम हम परीक्षा में नहीं कर सकते। इसीलिए हमें अच्छे निबंध के गुण क्या हैं इन्हें बारीकी से समझना होगा ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अंक प्राप्त कर सकें। अब निबंध क्या है, सही टॉपिक का चुनाव कैसे करें, अच्छे निबंध के गुण, उनसे संबंधित आवश्यक लेखन कौशल और प्रभावी भाषा कौशल, ये तो हो गई निबंध से संबंधित अन्य चीज़ें जो आपके पास होनी चाहिए। अब जब हम आते हैं सीधा निबंध लेखन पे कि जब पहले पेज में जो हम पहला शब्द लिखेंगे जो प्रस्तावना का हिस्सा होगा, तो उस प्रस्तावना को हम आकर्षक कैसे बनाएं। यहाँ आकर्षक शब्द बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आपने परीक्षक के मन में एक जिज्ञासा पैदा कर दी आपके निबंध को पढ़ने के लिए, तो मान लीजिए आधा काम आपका वहीं हो गया। तो हमें निबंध में आकर्षक प्रस्तावना लिखने के पाँच से सात तरीके होते हैं, हम उन तरीकों पे यहाँ सीखेंगे या उन तरीकों के बारे में हम यहाँ सीखेंगे कि वो कौन-कौन से हैं जिनसे हम निबंध को आकर्षक बना सकते हैं। क्योंकि आप आकर्षक जब निबंध को बनाएंगे तो परीक्षक का अटेंशन आपके निबंध को मिल जाएगा, और अटेंशन मिलना पहला चरण है। अगर ये आप नहीं कर पाए तो ये समझ लीजिए कि नंबर में एक ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा आपके लिए। इसी के साथ आकर्षक प्रस्तावना जब हम लिखेंगे तो प्रस्तावना में आकर्षण बनाएंगे, दूसरा उसमें एक हुक बनाएंगे। हुक मतलब कि एक ऐसा पॉइंट हम अंतिम लाइनों में प्रस्तावना की जनरेट करेंगे जिससे कि मुख्य भाग की तरफ परीक्षक खुद ब खुद जाने को इच्छुक हो कि यार इसने इतनी अच्छी प्रस्तावना लिखी है तो इसके मुख्य भाग की तरफ बढ़ना चाहिए। जैसे ही हम विश्लेषणात्मक मुख्य भाग में हुक बना के उपसंहार की तरफ बढ़ेंगे तो उपसंहार सबसे क्रिटिकल हिस्सा होता है किसी निबंध का, क्योंकि आपने प्रस्तावना में क्या लिखा, मुख्य भाग में क्या लिखा, उपसंहार पढ़ते पढ़ते इसकी छवि एग्जामिनर के दिमाग में धूमिल होने लगती है और अंतिम रूप में जब हम ध्यान देंगे तो पता चलेगा आपने उपसंहार कैसा लिखा है। आखिरी इम्प्रेशन आपके निबंध का यही रहता है एग्जामिनर के माइंड में। तो इस हिस्से को बहुत प्रभावी रूप में लिखना बड़ा ज़रूरी है। अगर आपके पहले दो हिस्से कुछ कमज़ोर रह गए हैं तो इससे कुछ नुकसान होगा, बट अगर आपने उपसंहार प्रभावी लिख दिया, अच्छा लिख दिया, तो उस नुकसान की बहुत हद तक यहाँ भरपाई हो जाती है। और उपसंहार के दो हिस्से होते हैं, एक प्री एक पोस्ट, मतलब पूर्व उपसंहार और उपसंहार। और इन दोनों हिस्सों में हमें क्या-क्या लिखना होता है उसके बारे में हम यहाँ सीखेंगे। उपसंहार के कुछ गुण होते हैं, जैसे उपसंहार को सकारात्मक होना चाहिए, उपसंहार को प्रॉब्लम सॉल्विंग होना चाहिए या हम कहें तो ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए। तो ऑप्टिमिस्टिकनेस कैसे पैदा की जाती है किसी उपसंहार में, उसके लगभग तीन से चार नियम हैं, उन नियमों को भी हम यहाँ सीखेंगे। उपसंहार के बाद कुछ, जैसे हमने पहले पढ़े थे कि निबंध लेखन के पूर्व कौशल जो हमारे पास होने चाहिए, फिर हमने पढ़ा कि निबंध के तीन हिस्से, प्रस्तावना, मुख्य भाग और उपसंहार। इसके बाद बात आती है कि <clears throat> जब हमने निबंध लिखना सीख लिया है तो निबंध में हमें जो कंटेंट लिखना है, प्रस्तावना हो चाहे मुख्य भाग हो या उपसंहार हो, उस कंटेंट को हम कहाँ से जुटाएं लिखने के लिए और उस कंटेंट को हम किस फॉर्म में NOTES बनाएं। क्योंकि जैसे लगभग ऐसा ट्रेंड देखा जाता है कि 18 से 20 टॉपिक होते हैं, कुछ राजनीतिक होते हैं, कुछ सामाजिक होते हैं, कुछ सांस्कृतिक होते हैं, कुछ फिलोसफिकल होते हैं, कुछ नीति शास्त्र से भी संबंधित होते हैं, जिन पे कि ऐसे पूछा जाता है और वो एक ट्रेंड है, वो 18 से 20 टॉपिक, और उन्हीं पे कुछ ना कुछ इधर उधर करके इस साल अगले साल निबंध पूछा जाता है। तो उन टॉपिक्स को हमें पहले देखना है कि वो कौन से टॉपिक हैं और उन टॉपिक्स में कौन-कौन सी जानकारी हम अपने NOTES में रखें और ये NOTES हमारे जनरल स्टडी के NOTES से कैसे अलग होंगे, क्योंकि दोनों पेपर की मांग अलग है, ऐसे की मांग अलग है तो इसके NOTES अलग होंगे, और जितने अच्छे हमारे NOTES होंगे उतना ही अच्छा तो हम कंटेंट इन NOTES से उठा के इन तीन हिस्सों में रख पाएंगे। तो इन तीन हिस्सों की मांग के हिसाब से हमें NOTES कैसे बनाने चाहिए जो कम से कम शब्दों में हों, जल्दी से जल्दी रिवाइज हो जाएं और ज़्यादा अच्छे से अच्छे मार्क्स हमें दिला सकें, हम वो सीखेंगे। इसके बाद आता है सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा, वो है सटीक समय प्रबंधन। क्योंकि जनरली आपको जो टाइम मिलता है सिविल सर्विसेज की परीक्षाओं में वो कम होता है और ये एक एबिलिटी चेक करने के लिए किया जाता है कि आप कितने फास्ट हैं, आप कितने एक्यूरेटली सोच सकते हैं, कितने एक्यूरेटली अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो अगर <clears throat> समय कम है तो उसका सटीक तरीके से प्रबंधन बहुत आवश्यक है, क्योंकि जैसे एक ऐसे या दो ऐसे आपको पेपर में लिखने हैं और आपका अगर समय कम हो गया दूसरे ऐसे में तो आपको या तो जल्दी जल्दी लिखना पड़ेगा या वो निबंध छूट जाएगा। और निबंध छूटने का मतलब क्या है? ब्लंडर हो गया, वो पेपर तो गया ही गया, वो पूरी साल भी जा सकती है आपकी एक निबंध के कुछ हिस्से या आधा निबंध छूटने के चक्कर में, या जल्दी जल्दी लिखा और बहुत कम मार्क्स आपको मिले तब भी बहुत दिक्कत हो जाएगी हमें। तो सटीक समय प्रबंधन हमें कैसे करना है, इसमें हम देखेंगे कि प्रस्तावना पे हम कितना वक्त दें निबंध लिखने के पहले, मुख्य भाग पे कितना वक्त दें, उपसंहार पे कितना वक्त दें और किस तरीके से हम फ्रेमिंग करें और <clears throat> लिखते टाइम कितना वक्त दें, पहले निबंध को कितना वक्त दें, दूसरे निबंध को कितना वक्त दें। ये जो सभी छोटे-छोटे लेकिन बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न एक बच्चे के जहन में उठते हैं, उन सब पर हम चर्चा करेंगे इस विषय में। और इसके साथ-साथ कुछ गलतियां हैं जो हमें निबंध में नहीं करनी हैं, जिनसे कि जैसे सही टॉपिक अगर नहीं चुना, सही से मीनिंग नहीं समझा, जितना लॉस हमें इस टॉपिक से होता है यह मिस्टेक करने से, उतना ही लॉस हमें यह मिस्टेक करने से भी हो जाता है। क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम की और इस एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट है कि उन्हें एक पर्टिकुलर टाइप की पर्सनालिटी चाहिए। उस पर्सनालिटी से इतर अगर आप देखेंगे तो ये गलती हो जाएगी और गलती हो जाएगी तो आपके मार्क्स घटेंगे। तो वो कौन-कौन सी सावधानियां हैं जो हमें एक निबंध लिखते समय बरतनी चाहिए, उन पर हम इत्मीनान से यहाँ चर्चा करेंगे, उनको पॉइंट वाइज, ताकि अगर आपने बाकी सारी चीज़ें ठीक की हैं तो आपके निबंध में नंबर ड्रास्टिकली कम नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है हमें सिलेक्ट कराने के लिए सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में। इसके साथ-साथ कुछ वो ट्रिक्स जिनसे कि हम निबंध की <clears throat> उत्पादकता बढ़ा सकते हैं या निबंध का प्रभाव बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा अंक प्राप्त कर सकते हैं, उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। जैसे कि अक्सर क्या होता है, जैसे ही एस्पिरेंट निबंध लिखना शुरू करता है तो दो तीन पैराग्राफ तक तो वो टॉपिक से कनेक्टेड रहता है, लेकिन उसके बाद टॉपिक से भटक जाता है और जैसे ही टॉपिक से भटकेगा तो उसके मार्क्स कम हो जाएंगे क्योंकि उसकी इफ़ेक्टिवनेस घट जाएगी। तो टॉपिक से भटकने से कैसे बचें एक निबंध में, उसके विषय में हम यहाँ चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ निबंध में जो हमें अलग-अलग आयाम सोचने होते हैं किसी विषय पर लिखने के लिए, उन आयामों को कैसे सोचें, और किसी निबंध में अगर आपको कुछ भी नहीं आ रहा है, टॉपिक एकदम एब्स्ट्रैक्ट हो गया है, तो उस टॉपिक को भी हम कैसे लिख सकते हैं, उसमें भी कैसे पंद्रह सोलह हम आयाम जनरेट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके के बिंदु हम यहाँ डिस्कस करेंगे। तो अब हम सीखते हैं पहले हिस्से को कि निबंध क्या है। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं कि इस सीरीज़ के जो बाकी ग्यारह लेक्चर हैं वो हर हफ्ते तीन तीन लेक्चर करके अपलोड होते रहेंगे यूट्यूब चैनल पे, और उनकी नोटिफिकेशन आप तक आए इसके लिए ज़रूरी है कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया हो। और हर वीडियो के NOTES आपको ऑफिसर एकेडमी के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और ये NOTES, ये बोर्ड पे जो भी लिखा है, इसकी फ़ोटो खींचकर या स्क्रीनशॉट लेके शेयर किए गए NOTES नहीं हैं। इसमें हर एक एक टॉपिक को अच्छे से समझाया गया है, कुछ वो बातें भी जोड़ी गई हैं जो लेक्चर में नहीं बताई गई हैं।
इसी के साथ साथ कुछ और उदाहरण भी दिए गए हैं जिससे कि और अच्छे से समझ आपकी हर एक एक बिंदु पे बन सके। अब हम आते हैं सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न पे कि निबंध क्या है। अगर हम शाब्दिक अर्थ को देखें तो नि प्लस बंध अर्थात निबंध। निबंध का अर्थ है भली प्रकार बंधा हुआ, अच्छे तरीके से बंधा हुआ। इसका मतलब है कि कितने सुव्यवस्थित रूप से हम अपने विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। ये हुआ शाब्दिक अर्थ में निबंध। लेकिन सिविल सर्विस एग्ज़ाम जिस निबंध की डिमांड कर रहा है एक एस्पिरेंट से, वो इससे कहीं और ज़्यादा है। अब उसके क्या-क्या फीचर हैं हम उन्हें देखते हैं एक एक करके। या ऐसे भी हम समझें कि निबंध हमारे सामान्य अध्ययन के पेपर से किस तरीके से अलग है। जैसे जनरल स्टडी का जो पेपर है वो सामान्यतः हमारे ज्ञान पे आधारित होता है, वहीं निबंध ज्ञान के साथ-साथ इन चार पैरामीटर्स पर भी निर्भर करता है। इसमें पहला आता है विज़न। विज़न का मतलब है कि आपकी जो सोच है वो कितनी व्यापक है। यहाँ व्यापकता से मतलब है कि जो भी विषय आपसे पूछा गया है उसके संबंध में आप उसका इतिहास जानते हैं क्या, आप उसका वर्तमान जानते हैं क्या, और वर्तमान में जो भी काम हम कर रहे हैं उससे संबंधित क्या भविष्य होगा उसकी आपको समझ है क्या। इसके साथ-साथ भविष्य की समझ और ये प्रभाव कितना डाल रहा है जीवन के अन्य पहलुओं पे, समाज के या विश्व के अन्य पहलुओं पे। तो विज़न का एक अर्थ होता है आपकी काल के हिसाब से समझ, और दूसरा होता है हमारा प्रभाव, कि वो प्रभाव क्या डाल रहा है बाकी अन्य जगहों पर। ये हमारे विज़न को दर्शाता है। जैसे कि अगर हम बात करें कि जे एस मिल ने अपनी पुस्तक द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन में ये कहा है कि आप महिलाओं को सशक्त इसलिए मत कीजिए कि इससे उनका भला होगा या वो और एम्पावर होंगे, उनका जीवन बेहतर होगा। आप महिलाओं को सशक्त इसलिए कीजिए क्योंकि इससे राजनीति बेहतर होगी, लोकतंत्र बेहतर होगा, क्योंकि समन्वय बढ़ेगा, सहयोग बढ़ेगा। इससे अर्थव्यवस्था बेहतर होगी, क्यों? क्योंकि अब डबल ग्रोथ होगी, डबल जॉब होगी, डबल हमारी मेन फोर्स बढ़ जाएगी जो कि काम करती है अर्थव्यवस्था के लिए। तो ये जो दो तीन अलग डायमेंशन उन्होंने ऐड किए ना, ये विज़न दिखाता है कि हमारे जो डायरेक्ट प्रभाव हैं वो तो हमें विजिबल हो रहे हैं, पर जो इनडायरेक्ट प्रभाव हैं किसी एक इवेंट, किसी एक काम के, उनकी भी अगर आपको विजिबिलिटी है, इतनी डीप आपकी सोच है, तो ये विज़न दिखाती है। तो जितना गहरा, जितना व्यापक हमारा विज़न होगा, उतने ज़्यादा अच्छे मार्क्स हमें मिलेंगे।
निबंध के पेपर में। और विज़न दो तरीके पे, एक प्रभाव के सेंस में आप कितने गहरे हैं, और एक टाइम के सेंस में कि इतिहास क्या था, वर्तमान क्या था, भविष्य क्या है और क्या अच्छा हो सकता है। ये भी एक विज़न का हिस्सा है। जिसे कहते हैं ना कि नेता बहुत विजनरी होता है, वो भविष्य को कैलकुलेट करता है और उस हिसाब से वर्तमान में एक्शन लेता है और बाकी जनता को वो मोटिवेट करता है उस भविष्य की तरफ जाने। तो ये विज़न आपको भविष्यदर्शी भी बनाता है। तो ये दो कंपोनेंट हमारे विज़न के साथ आते हैं, एक प्रभाव और एक काल के साथ देखने की क्षमता। और विज़न अगर मैं आपसे कहूँ तो निबंध का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है कि एक व्यक्ति विजनरी है, उसकी समझ बहुत गहरी है। विज़न के बाद दूसरी बात आती है विश्लेषण करने की क्षमता। अब विश्लेषण करने की क्षमता कहीं ना कहीं संबंधित तो है विज़न से ही, क्योंकि जब आप कुछ तथ्यों को जुटाएंगे और उन तथ्यों के बेस पे एक निष्कर्ष निकालेंगे तो वो आपके विज़न को कंट्रीब्यूट करता है, उसे निर-, निर्मित करता है अगले चरणों के लिए। जैसे कि हम बात करें, पहले ये माना जाता था कि विकास और पर्यावरण ये दोनों साथ-साथ नहीं चल सकते, और इसी के कारण जैसे क्योटो प्रोटोकॉल और जितने भी एनवायरनमेंट संबंधी प्रोटोकॉल हुए हैं उनमें विकसित और विकासशील देशों के बीच एक प्रतिरोध रहा है, क्योंकि हमारी सोच ये है कि विकास और पर्यावरण ये दोनों एक साथ नहीं चल सकते। लेकिन तभी हमारे सामने एग्जाम्पल आते हैं उत्तराखंड में बाढ़ जैसे, तब हम दोबारा सोचने को मजबूर हो जाते हैं कि हम जो सोच रहे हैं वो सही है भी या नहीं, या विकास और पर्यावरण साथ-साथ चल सकते हैं या इन्हें साथ-साथ लेके चलना हमारी मजबूरी है। तो किसी इवेंट, किसी तथ्य के कारण जो हम नए निष्कर्ष निकालते हैं वो हमारे विज़न को मजबूत करते हैं, उसे शार्प करते हैं, उसे नई दिशा देते हैं। तो विश्लेषणात्मक क्षमता हमें कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट करती है हमारे विज़न को क्रिएट करने में। और इसके साथ-साथ विश्लेषण क्षमता से हमें निष्कर्ष निकालने में मदद मिलती है, या हम यूँ कहें कि विश्लेषण क्षमता से ही हम किन्हीं दो तथ्य, किन्हीं दो परिस्थितियों के बारे में विचार करके निष्कर्ष निकालते हैं। तो पहली बात हो गई कि विश्लेषण क्षमता हमें विज़न को रिफ्रेम करने में मदद करती है। दूसरी हो गई विश्लेषण क्षमता हमें निष्कर्ष निकालने में मदद करती है। विश्लेषण क्षमता के दो कंपोनेंट होते हैं, पहला है कल्पना शक्ति और दूसरा है तार्किक अनुमान, क्योंकि तार्किक अनुमान के द्वारा ही हम निष्कर्ष निकालते हैं दो तर्क, दो तथ्य, दो घटनाओं के आधार पे, और कल्पना शक्ति हमें विज़न बनाने में या रिफ्रेम करने में मदद करती है। तो विश्लेषण क्षमता के दो हिस्से हैं, कल्पना शक्ति और तार्किक अनुमान।
इन दो कामों के साथ साथ, विजन बनाने, निष्कर्ष निकालने के साथ साथ कल्पना शक्ति और तार्किक अनुमान, हम जो एब्स्ट्रैक्ट ऐसे लिखते हैं ना, जिसके बारे में हमने जनरल स्टडी में नहीं पढ़ा है, या उसका मैं आपको एक उदाहरण बताऊं तो जैसे 2022 में UPSC में निबंध के पेपर में पूछा गया था कि आप उसी नदी में दोबारा नहीं उतर सकते। अब ये स्टेटमेंट हमने जीएस में नहीं पढ़ा, इसके बारे में हमें और कोई जानकारी नहीं है, ये एक दर्शन शास्त्र का स्टेटमेंट है। तो ऐसे निबंध जिनमें कि हमें कुछ नहीं पता, जो एब्स्ट्रैक्ट हैं, जैसे एक नदी में आप दोबारा नहीं उतर सकते, इन निबंधों पे अगर हमें 1200 शब्द, 600 या 800 शब्द लिखने हैं, तब एक ही चीज़ है जो हमारे काम आती है, वो है कल्पना शक्ति। और अगर आप देखेंगे तो पिछले एक दो साल से हर पेपर में जो एब्स्ट्रैक्ट निबंध है ना, उनका ट्रेंड बढ़ गया है। तो कल्पना शक्ति एक सबसे महत्वपूर्ण स्किल है जो एक व्यक्ति के पास होनी चाहिए। लेकिन कल्पना शक्ति की एक सीमा है कि ये तर्क से बंधी हुई होनी चाहिए। दैट मीन्स कल्पना में आप कुछ भी नहीं सोच सकते कि एक इंसान है, उसके कान में से आम का पेड़ निकला, नहीं, इस तरीके का कोई भी अनुमान आप कल्पना शक्ति में नहीं कर सकते। कल्पना शक्ति में आपको मार्वल मूवीज़ देखते हो, Iron Man, Avenger End Game या और भी कोई मूवी जो हॉलीवुड की मूवी हैं जिनमें कि वीएफएक्स वगैरह ज़्यादा वो यूज़ करते हैं, कॉन्सेप्चुअल मूवी हैं, जैसे इंसेप्शन है, उनमें जो स्टोरी बनाई गई है वो कल्पना शक्ति के द्वारा बनाई गई है, बट कहीं ना कहीं लॉजिकल होते हुए एकदम से कुछ भी नहीं कर दिया गया है। कुछ पुराने कॉन्सेप्ट्स हैं या कुछ नए कॉन्सेप्ट हैं, उनको थोड़ा सा उठा के, या जो साइंस अभी डेवलप नहीं की गई है अकेले सिद्धांत के तौर पे है, उसे डेवलप्ड दिखा के और फिर कोई स्टोरी बनाई गई है जो हमें कहीं ना कहीं लॉजिकली करेक्ट लगती है। बिल्कुल उसी तरीके से कल्पना शक्ति भी लॉजिक से बंधी हुई होनी चाहिए, तभी हम अलग-अलग डायमेंशन खोल पाएंगे एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक के। इसके साथ जो दूसरी चीज़ है तार्किक अनुमान। तार्किक अनुमान का मतलब है कि आपके पास दो तथ्य उपलब्ध हैं। जैसे मान लो एक तथ्य मैं आपसे कहूँ कि वर्ल्ड वाइड जो महिलाएं हैं वो संपत्ति का 1% धारण करती हैं, और वहीं इनकी जो संख्या है महिलाओं की वो लगभग 50% है। तो ये जो तथ्य हैं इनसे हम जो तार्किक अनुमान कर रहे हैं कि भाई भविष्य में क्या स्थिति इनकी होगी या वर्तमान में इनकी क्या स्थिति है, अगर इनके पास इकोनॉमिक रिसोर्स कम है दैट मीन्स ये कम वेल्थी हैं, इनके डिसीजन मेकिंग में कम योगदान होंगे, या फिर इन्हें निर्भर रहना पड़ रहा है पुरुषों के ऊपर अपनी आर्थिक ज़रूरतों के लिए। तो ये जो दो तीन हमने इस फैक्ट के आधार पे कंक्लूजन निकाले उसी को कहते हैं तार्किक अनुमान करना।
तो यही तार्किक अनुमान और कल्पना शक्ति मिल के हमारी विश्लेषणात्मक क्षमता बनाती हैं, जो कि दूसरी क्वालिटी है एक निबंध की। पहला है विजन और दूसरी है विश्लेषण क्षमता। अब तीसरी बात आती है प्रभावशीलता। प्रभावशीलता क्यों? क्योंकि निबंध में हमें कितने अंक मिलेंगे ये सिर्फ और सिर्फ इस बात पर निर्भर करता है कि आपका निबंध पढ़ने के बाद आपके जो एग्जामिनर हैं उनके जहन में आपके निबंध का क्या प्रभाव छूटा, कितना प्रभावित उस निबंध ने उस एग्जामिनर को किया। ये बात निर्धारित करती है कि आपको कितने अंक मिलने वाले हैं। अगर प्रभावशीलता इतनी महत्वपूर्ण है कि यही अधिकतर तय कर रही है कि हमें कितने अंक मिलेंगे, तो थोड़े से बारीकी से हम इसे समझने की कोशिश करते हैं कि प्रभावशीलता किन किन कंपोनेंट से मिलकर बनी है। प्रभावशीलता का पहला कंपोनेंट है तर्क या तथ्य। इसका मतलब ये है कि एक व्यक्ति को दो तरीके से प्रभावित किया जा सकता है। या तो आप उसे बहुत अच्छे तर्क दें या बहुत मार्मिक तथ्य दें। जैसे कि अभी हमने एक तर्क देखा था कि एक प्रतिशत संपत्ति है महिलाओं के पास और जनसंख्या में उनका योगदान पचास प्रतिशत है, तो ये बहुत मार्मिक स्थिति दिखाता है आर्थिक संदर्भ में महिलाओं की। तो ये तर्क प्रभावित करेगा एग्जामिनर को और ऐसे तथ्य भी प्रभावित करेंगे एग्जामिनर को। इसके साथ साथ दूसरा आता है भावना। इसका मतलब है कि हमने जो तर्क और तथ्य लिए, उन तर्क और तथ्यों से हम एक ऐसा निष्कर्ष निकाल रहे हैं जो भावनात्मक रूप से प्रभावशाली है। जैसे हमने कहा पचास प्रतिशत महिलाओं के पास एक प्रतिशत संपत्ति है, तो यह बहुत विचारणीय बात हुई कि इतने सालों के एवोल्यूशन के दौरान भी हम एक बराबरी पैदा नहीं कर पाए और महिलाएं अभी भी किसी न किसी रूप में जो समानता है उससे वंचित हैं। फ्रांसीसी क्रांति कितने पहले हो गई, फिर भी हम इंसानों के एक तबके को उस समानता के बेसिक अधिकार तक को नहीं प्रोवाइड करा पाए हैं जो कि जीवन के लिए अति आवश्यक है। तो ये जो हमने एक्स्ट्रा एनालिसिस किया, थोड़ा सा भावनात्मक टच दिया, ये भावना जो हमने उकेरी एग्जामिनर के अंदर, ये प्रभाव छोड़ती है। तो प्रभाविता का पहला है मार्मिक तर्क या तथ्य हमने दिए, दूसरा है उसमें भावनात्मक जो एंगल है वो हमने पुट किया। प्रभावशीलता का तीसरा कंपोनेंट है भाषा शैली क्योंकि अगर हमें किसी व्यक्ति के अंदर भावनाएं पैदा करनी है तो उसका एक ही साधन है भाषा। तो भाषा को हम जितना इफ़ेक्टिव बनाएंगे, भाषा को जितना हम भावनाओं को कुदेरने वाला बनाएंगे, उतनी ज़्यादा हमारी प्रभावशीलता बढ़ेगी। तो भाषा शैली हमारे भावनात्मक प्रभावशीलता को एनहेंस करती है। इसके लिए सामान्यतः हम प्रयोग करते हैं किसी शेर को लिख दिया हमने कंटेक्स्ट के हिसाब से जहाँ भी वो फिट हो रहा हो, किसी केस स्टडी को लिख दिया हमने कंटेक्स्ट के हिसाब से जहाँ भी फिट हो रही हो। यहाँ मैंने कंटेक्स्ट के हिसाब से शब्द यूज़ किया, वो इसीलिए क्योंकि अगर कंटेक्स्ट के फ्लो में कोई चीज़ आप पुट कर रहे हैं, किसी का कोट पुट कर दिया या फिर कोई शेर लिख दिया आपने, तो वो एक फ्लो बनाता है निबंध में। और अगर कंटेक्स्ट के बिना आपने जानबूझ के या ज़बरदस्ती पुट किया तो वो आपके निबंध के फ्लो को तोड़ देता है, और निबंध के फ्लो को तोड़ना आपकी प्रभावशीलता के लिए बहुत घातक हो जाता है। तो भाषा शैली में हम भावनाओं को घेरने के लिए जो अलग-अलग एंटिटीज़ हैं उनको यूज़ कर लेते हैं। इसमें शेर हो गया, या किसी व्यक्ति का कोई कोट हो गया, या कोई उद्धरण हो गया, या कोई घटना हो गई, कोई उपमा हो गई, कोई कहावत हो गई, कोई मुहावरा हो गई, जो कि सीधा तर्क से हमारे भावनाओं पर हिट करे, उस तरीके की शैली का हम प्रयोग करते हैं प्रभावशीलता लाने के लिए। इसके साथ-साथ भाषा शैली का एक और काम है और वो है रोचकता पैदा करना, क्योंकि हमें एग्जामिनर को निबंध पढ़वाना है और निबंध पढ़वाने के लिए हमें निबंध को रोचक बनाना होगा। रोचक मतलब निबंध को पढ़ते वक्त एग्जामिनर को ये महसूस हो कि वाह क्या तो खूब लिखा है, और उसे ये भाव आए कि ओहो इतना बेहतरीन लिखा है तो पक्का मुझे कुछ ना कुछ इस निबंध से सीखने को मिलेगा जो अभी तक मुझे नहीं पता है। ये दो भाव अगर हमने एग्जामिनर के मन में पैदा कर दिए तो हमें बहुत नंबर मिलेंगे। और ये दोनों काम भाषा शैली के हैं, क्योंकि तथ्य तो लगभग सभी के पास समान है, आपके कुछ उदाहरण बदल सकते हैं, लेकिन उन्हें आप कैसे प्रस्तुत कर रहे हैं, वो रोचक हैं या नीरस हैं, जीएस की तरह नीरस हैं या फिर रोचक हैं, ये आपकी भाषा शैली ही तय करती है। जैसे मैं एक उदाहरण से बताता हूँ। मैंने आपसे कहा था कि निबंध क्या है, यह बात जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी, ये तीन शब्द मैंने प्रयोग किए, ये तुरंत ही अटेंशन खींच लेते हैं।
और अगर मैं यहाँ सीधा कहता कि अब हम पढ़ेंगे कि निबंध क्या है, तो इस स्टेटमेंट में आपका अटेंशन इन शब्दों की तरफ नहीं खींचा। तो अटेंशन खींचना, रोचकता पैदा करना, ये भी भाषा शैली का गुण है। इस तरीके से प्रभावशीलता में मार्मिक तर्क और तत्व, भावना, भावना उकेरना और भाषा शैली, इन तीन कंपोनेंट को यूज़ किया जाता है। और मैं आपको बता दूं, भाषा शैली में जो रोचकता पैदा करना है वो पूरे निबंध का सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट है, क्योंकि निबंध एक ऐसी विधा है जिसमें आप कोई स्टोरी नहीं सुना रहे हो, ओवरऑल स्टोरी, इंट्रोडक्शन में कुछ डाल रहे हो या बॉडी पार्ट में कुछ डाल रहे हो तो अलग बात है। इसमें आप एक कैरेक्टर प्ले नहीं कर रहे हो, इसमें कविता जैसे लय, ताल, छंद हमने यूज़ नहीं किए, तो रोचकता पैदा करना बहुत कठिन होता है, क्योंकि इसमें शब्द दर शब्द बस हमें अपने विचार प्रकट करने हैं, अपने तर्क रखने हैं, तो बहुत ज़्यादा नीरसता आ जाती है। तो किसी भी व्यक्ति का इंटरेस्ट टूट जाता है पढ़ते पढ़ते। तो उस इंटरेस्ट को मेंटेन करना पूरे निबंध में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, अन्यथा व्यक्ति आपका पूरा निबंध नहीं पढ़ेगा, ऊपर से ऐसे ऐसे देखेगा और नंबर लिख के चला जाएगा। तो रोचकता पैदा करना सबसे महत्वपूर्ण है, इसलिए हमने भाषा शैली के ऊपर अलग से एक टॉपिक बनाया है और उसे हम अगली आने वाली वीडियो में फिर सीखेंगे। अब हम चलते हैं निबंध के सबसे रहस्यवादी बिंदु की तरफ, जो है व्यक्तित्व। UPSC में जब पैटर्न चेंज हुआ था तो नए पैटर्न में निबंध को इंट्रोड्यूस किया गया, वो भी 250 मार्क्स के साथ कि 125 125 के दो निबंध लिखने हैं। और ये 250 मार्क्स के साथ इसे इंट्रोड्यूस किया गया, इसका बहुत विशेष कारण है व्यक्तित्व की पहचान करना, क्योंकि प्रीलिम्स के द्वारा, मेंस के द्वारा आपके ज्ञान को चेक तो UPSC बहुत आसानी से कर लेती है, लेकिन व्यक्तित्व को चेक करने के लिए इंटरव्यू, इंटरव्यू के साथ साथ निबंध भी ऐड किया गया। ये आपके ओवरऑल व्यक्तित्व को चेक करता है। वो कैसे करता है? क्योंकि निबंध लिखते समय हम अपने भाव व्यक्त कर रहे होते हैं, अपने विचार व्यक्त कर रहे होते हैं, इसके साथ साथ अपनी धारणाएं व्यक्त कर रहे होते हैं। मैं समझाता हूँ आपको निबंध आपके व्यक्तित्व का परीक्षण कैसे करता है। जैसे अभी हमने उदाहरण लिया था कि हम एक नदी में दोबारा नहीं उतर सकते। अब ये टॉपिक एकदम एब्स्ट्रैक्ट है। इस टॉपिक के हम जितने भी आयाम खोलेंगे वो हम हमारी व्यक्तिगत समझ से खोल रहे हैं, तो इसमें हमारे व्यक्तिगत विचार शामिल हो गए, हमारी व्यक्तिगत मान्यताएं शामिल हो गई कि किसी विषय के संबंध में हम क्या मानते हैं, क्योंकि इस एब्स्ट्रैक्ट विषय में हम जो भी लिखेंगे वो हमारे अंदर से आ रहा है, वो हमारे विचार हैं, वो हमारे भाव हैं, वो हमारी मान्यताएं हैं। तो एग्जामिनर इन भाव, विचार और मान्यताओं को बहुत आसानी से समझ लेता है कि किसी विषय पर आप क्या मत रखते हैं।
इसलिए इसे व्यक्तित्व के परीक्षण का मुख्य आधार भी कहा जाता है UPSC या सिविल सर्विसेज परीक्षा के संदर्भ में, क्योंकि हर व्यक्ति का एक विषय पर मानना और विचार, मानना मतलब बिलीफ, हर व्यक्ति का एक विषय पे बिलीफ अलग-अलग होता है। इसके साथ-साथ हमारे जीवन के अनुभव जो कि हम प्रभावशीलता बनाने के लिए निबंध में भाषा शैली के साथ भावना उकेरने के लिए अपने जीवन के व्यक्तिगत अनुभव शेयर करते हैं, वो भी हर व्यक्ति के अलग-अलग होते हैं। तो जो हमारा इंटरनल कंपोनेंट, या इसे और सरल भाषा में कहूँ तो बर्थ से लेके अभी तक हमारी जो भी लर्निंग, जो भी एक्सपीरियंस रहे, कहीं ना कहीं निबंध हमें उनको लिखने के लिए मजबूर करता है और फिर चेक करता है एग्जामिनर कि आपका व्यक्तित्व है किस प्रकार का। अगर वो व्यक्तित्व सिविल सेवा की परीक्षा में एक कैंडिडेट से जो डिमांड की जा रही है उसके ज़्यादा नज़दीक है तो आपको ज़्यादा अंक मिलेंगे, और अगर ज़्यादा नज़दीक नहीं है तो आपको कम अंक मिलेंगे। इसलिए मैंने यहाँ एक पॉइंट लिखा था कि कुछ गलतियाँ हैं जो निबंध में नहीं करनी है। तो अगर हमारा व्यक्तित्व कुछ अपोजिट भी है जो डिमांड की जा रही है, तो हमें उस अपोजिट साइड को नहीं दिखाना, उसे अवॉइड कर देना है जानबूझ के। हमें वो दो नंबर नहीं चाहिए, लेकिन बीस कट जाएंगे तो ज़्यादा घाटा हो जाएगा। अब चूंकि हमने उन चारों बिंदुओं को सीख लिया जिससे कि निबंध स्पेशली सिविल सर्विसेज की जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब का निबंध जीएस से कैसे अलग होता है, तो अब हमारे सामने एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हमने निबंध के गुण तो सीख लिए, लेकिन हम जो विकल्प दिए गए हैं उनमें से किस विकल्प को चुनें निबंध लिखने के लिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण और एक एस्पिरेंट को सबसे ज़्यादा परेशान करने वाला टॉपिक है, क्योंकि गलत सिलेक्शन से मार्क्स कम हो जाएंगे और अगर हमने सिलेक्ट करने के बाद सही से अर्थ नहीं समझा तो, तो मार्क्स बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएंगे। तो इस प्रश्न को हम अगले आने वाली वीडियो में सीखेंगे।